हेलो बच्चों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने चैनल कक्षा गणित में। बच्चों, हम लोग संख्या पद्धति जो चैप्टर नंबर एक है उसमें आज आपको एक्सरसाइज 1.3 कंप्लीट करनी है। इस एक्सरसाइज में वास्तविक संख्याएं और उनका दशमलव प्रसार समझना है कि वास्तविक संख्याओं का दशमलव प्रसार क्या होता है। बच्चों, पहले तो दशमलव प्रसार की बात करते हैं। दशमलव प्रसार का मतलब अगर कोई हमें परिमेय संख्या दी जाए, मतलब हमें एक संख्या में दूसरी संख्या से भाग करवाया जाए, तो जो भाग करने के बाद, जो हम भाग करने के बाद भागफल आता है उसको ही हम कहते हैं दशमलव प्रसार, ऐसे समझ सकते हैं। ठीक है, दशमलव प्रसार करने का मतलब भाग करने की प्रक्रिया है। ऐसे समझो कि जैसे हम ये मानते हैं कि हमारे पास कोई संख्या 10 है, अगर हम यहाँ 3 से भाग करें तो इसका दशमलव प्रसार कितना होगा बच्चों, ये हमसे पूछा गया। तो यहाँ से सीधी बात है कि अगर हम इसका यहाँ भाग करते हैं इस प्रकार से, देखो करके देख सकते हो, 10 है, हमें 3 से भाग करना है, तो यहाँ देखो 3 से जब भाग करोगे 3 तिरका 9 है ना, और यहाँ से 1 बचेगा। फिर यहाँ देखो क्या करना है आपको, दशमलव लगा के 0 बढ़ाना होता है। 3 से फिर डिवाइड करोगे 3 बार जाएगा, 3 तिरका 9, और बस इसी क्रम को आगे हमेशा हमेशा यह चलता ही रहेगा, चाहे जितनी बार इसको आगे बढ़ाओ यही चलता रहेगा। तो हम ऐसा कह सकते हैं कि इसका जो दशमलव प्रसार है वो है 3.333 और आगे ऐसे चलते जाओ। ठीक, बात आई समझ में? मतलब किसी भी संख्या में अगर किसी संख्या दूसरी संख्या से भाग दिया जाए तो भाग करने के बाद जो आपका भागफल आता है उसको क्या कहते हैं, दशमलव प्रसार कहते हैं। इतनी बात समझ में आई? तो बच्चों यहां पर वास्तविक संख्याओं का दशमलव प्रसार की बात कही जा रही है, वास्तविक संख्याओं का दशमलव प्रसार कही जा रही है, तो इसका मतलब आपको यह भी पता होना चाहिए कि भाई वास्तविक संख्याएं तो दो प्रकार की होती हैं। वास्तविक संख्याएं होती हैं वो कौन कौन सी संख्याएं होती हैं, परिमेय संख्या प्लस अपरिमेय संख्या। परिमेय संख्या होती है उनको भी वास्तविक संख्या कहते हैं, और जो अपरिमेय संख्याएं होती हैं उसको भी हम वास्तविक संख्या कहते हैं। पक्की बात है। तो बच्चों वास्तविक संख्याओं का अगर हम दशमलव प्रसार करेंगे तो इसका मतलब हमें परिमेय संख्याओं का भी दशमलव प्रसार समझना है और अपरिमेय संख्याओं का भी दशमलव प्रसार समझना है। ठीक है, तो पहले बात करेंगे हम परिमेय संख्याओं के दशमलव प्रसार की। परिमेय संख्याओं के दशमलव प्रसार की बात करें, परिमेय परिमेय संख्याओं परिमेय संख्याओं का दशमलव प्रसार, परिमेय संख्याओं का दशमलव प्रसार क्या मतलब है बच्चों? परिमेय संख्याएं आपको पता है जो p बटे q के रूप में लिखी जाती हैं। P और q पूर्णांक होते हैं, q का मान जीरो ना हो तो ऐसी संख्याओं को हम परिमेय संख्याएं कहते हैं। तो अगर हम किसी परिमेय संख्याओं का दशमलव प्रसार की बात करें, अभी जो हमने आपका एग्जाम्पल एक लिया था जैसे दस बटे तीन, ये भी आपकी एक परिमेय संख्या है। इसका अगर हम दशमलव प्रसार करें तो अभी हमने आपको बताया कि इसका जो दशमलव प्रसार होता है वो हमने तीन दशमलव तीन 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 और ऐसे चाहे आगे चाहे जितनी बार चले जाओ इसका मान यही आता है। तो बच्चों यहाँ हमने ये भी बताया कि इसके लिखने का तरीका देखो ध्यान दें, इसको ऐसा भी लिखा जा सकता है क्योंकि तीन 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 बार बार आ रहा है, पुनरावृत्ति तीन की हो रही है, इसलिए तीन के ऊपर बार का निशान लगा दिया जाता है। इसको हम क्या पढ़ते हैं, तीन दशमलव तीन का बार, ये है इसका दशमलव प्रसार, ठीक है। और यदि मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए कोई परिमेय संख्या ऐसी दी जाए, मान लो सात बटे आठ दी जाए, तो अब हमें सात में आठ का भाग करना है, तो बस उसमें भी बिल्कुल सिमिलर तरीका से आठ से देखो भाग करना है। कैसे करोगे भाई, ये तो छोटी संख्या है तो यहाँ निश्चित रूप से दशमलव लगाना होगा, है ना, जीरो बढ़ाएंगे। और इसके बाद देखो आठ का भाग करो, आठ अट्ठे चौसठ, आठ अट्ठे चौसठ, कितना यहां बचेगा, छह बचेगा। देखो ध्यान में कितना बचेगा, छह बच जाएगा। अब यहां से देखो यहां दशमलव तो पहले लगा दिया, फिर से दोबारा एक जीरो बढ़ा दो यहां और आठ का भाग करें तो आठ सत्ते छप्पन, आठ सत्ते यहां पर आपको यहां छप्पन लिखना है। तो अब क्या बचेगा, देखो अब चार बचेगा, फिर एक जीरो बढ़ाओगे तो आठ पंचे चालीस, यहां देखो ध्यान से ये चालीस से चालीस पूरा डिवाइड, तो शेषफल यहां क्या आ गया, जीरो आ गया। तो अगर सात में आठ से भाग कर दिया जाए तो इसका दशमलव प्रसार होगा जीरो दशमलव आठ सात पांच, देखो इसका दशमलव प्रसार ये हो जाएगा। बात आई समझ में। इसका जब हम दस में तीन से भाग करते हैं तो इसका दशमलव प्रसार होता है तीन दशमलव तीन पर बार, ठीक है, तीन तीन दशमलव के बाद तीन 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 की पुनरावृत्ति बार बार हो रही है, इसलिए इसको हम लिखते हैं तीन दशमलव तीन पर बार। और यदि हम सात में आठ से भाग करें तो यहां पर देखो शेषफल जीरो हो रहा है, पूरा पूरा भाग चला जा रहा है, तो यहां पर इसका दशमलव प्रसार होगा जीरो दशमलव आठ सात पांच, ठीक है। एक और देखो उदाहरण लें, अगर एक और उदाहरण दिया जाए, यहां पर दूसरा ले लेते हैं, एक और दूसरा देखो, अगर हम आपसे कहें कि भाई एक बटे सात का दशमलव प्रसार बताओ, तो यहां भी देखो इसका दशमलव प्रसार ऐसे ज्ञात करो कि भाई हमें सात से भाग करना है एक में, और भाग करने का तरीका बिल्कुल सिमिलर वही करना है कि भाई एक छोटी है तो यहां पर जीरो और दशमलव लगा के यहां जीरो बढ़ा दें। तो आप सात से भाग करोगे, देखो एक बार जाएगा सात एकम सात, और यहां से हमें तीन मिल जाएगा, कितना मिलेगा तीन। और यहां पर फिर देखो जीरो बढ़ाओगे तो तीस हो जाएगा, सात चौको अट्ठाईस, चार बार जाएगा भाग सात चौको अट्ठाईस, यहां से देखो दो मिल जाएगा।
अब यहां पर फिर जीरो बढ़ा दो, बीस हो जाएगा, सात दूनी चौदह, यहां पर हमें चौदह लिख के घटा देना है तो यहां पर छह मिलेगा, अब साठ हो जाएगा। सात अट्ठे छप्पन, आठ बार देखो भाग चला जाएगा, सात अट्ठे छप्पन, अब घटा दो देखो कितना बचेगा, चार बचेगा, है ना, चार बचेगा। फिर जीरो बढ़ाओगे चालीस हो जाएगा। सात का भाग अब चालीस में करो, सात पंचे पैंतीस, सात पंचे पैंतीस, यहां देखो अब कितना बचेगा, पांच बचेगा, कितना बचेगा, पांच बचेगा। और इसके बाद इस पर अगर जीरो बढ़ा दिया जाए तो अब ये पचास हो जाएगा। सात सत्ते उनचास, यहां देखो सात सत्ते उनचास, अब यहां पर क्या बचा, एक बचा। अब देखो ध्यान से बच्चों, यहां हम एक में हम भाग दे रहे थे, एक में भाग दे रहे थे सात का, ठीक है। अब वहां यहां भी वही काम करना है, हमें सात से भाग करना है एक में, मतलब अब हम वही अंक फिर दोहराएंगे। अगर हमें यहां भाग देना चाहें तो देखो फिर जीरो बढ़ाओगे और सात का भाग करोगे तो सात एकम सात। अब यहां से अंक आना फिर वही चालू हो जाएंगे, यहां से अब आगे बढ़ाओगे तो यही फिर चार आएगा, फिर दो आएगा, फिर मतलब इन्हीं अंकों की पुनरावृत्ति आगे होने लगेगी। तो हम ऐसा कह सकते हैं इन पर हम पूरे पर ऐसे बार का निशान लगा दें, ठीक है, इन्हीं अंकों की पुनरावृत्ति ये आनी चालू हो जाएगी। इस प्रकार से यहां इसका जो दशमलव प्रसार होगा बच्चों वो हम लिख सकते हैं जीरो दशमलव एक चार दो आठ सात पांच सात और इस पूरे पर हम बार का निशान लगा दें, ठीक है। अब आपने ये देखा कि यहां पर हमने इसका दशमलव प्रसार किया, देखो इतना हुआ, ये इसका दशमलव प्रसार ये हुआ, इसका दशमलव प्रसार ये हुआ, हुआ कि नहीं हुआ ना। तो अब आपने यहां पर कुछ अंतर देखा क्या, क्या कुछ अंतर देखा बच्चों? एक बात यहां पर है कि इस ये भी देखो एक दस में हमने जब तीन का प्रसार किया तो यहां पर ये प्रसार जो आया है, इस प्रसार को हम क्या कहते हैं, इस प्रसार को हम क्या कहेंगे, देखो ये डॉट डॉट करते हुए आगे चला जाता है, है ना। हम कहीं भी इस पर भाग की प्रक्रिया को रोक नहीं सकते, भाग की प्रक्रिया निरंतर ये चालू रहती है, इसलिए इस प्रसार को हम कहते हैं अशांत, क्या कहते हैं, अशांत आवर्ती कहते हैं। क्या कहते हैं, अशांत आवर्ती कहते हैं, अशांत आवर्ती प्रसार है ये। और ये दशमलव प्रसार कैसा है बच्चों, यहां पर देखो, यहां पर चूंकि भाग देने पर भाग की प्रक्रिया बंद हो गई, मतलब शेषफल जीरो हो गया। तो अगर शेषफल जीरो होता है तो ऐसे प्रसार को हम क्या कहते हैं, शांत, शांत दशमलव प्रसार कहते हैं। ऐसे प्रसार को क्या कहते हैं, जिसमें भाग देने पर भाग की प्रक्रिया आगे बंद हो जाए, मतलब शेषफल जीरो हो जाए। इसमें कभी भी शेषफल जीरो नहीं होता है। जब अशांत आवर्ती दशमलव प्रसार होता है तो कभी भी शेषफल जीरो नहीं होता। यहां पर क्या होता है, भाग देने पर शेषफल जीरो हो जाता है तो आगे भाग का भाग देने का सिस्टम बंद, मतलब प्रक्रिया बंद हो जाती है, भाग देना हम बंद कर देते हैं। तो ये हमारा दशमलव प्रसार क्या होता है, शांत दशमलव प्रसार होता है। और बिल्कुल ठीक इसी प्रकार इसको भी हम क्या कहेंगे, चूंकि इन अंकों की अब आगे चल के फिर पुनरावृत्ति होने लगती है, मतलब कुछ देर बाद हम ये देखते हैं कि यही शेषफल एक फिर बचता है, शेष एक बचने के बाद फिर यही काम चालू हो जाता है, फिर इतने अंक आने के बाद फिर शेष एक आएगा। तो कुल मिला के हम ये कहेंगे कि ऐसी भी स्थिति होती है कि जब अंकों की, उन्हीं अंकों की पुनरावृत्ति बार बार होने लगती है, तो इसको भी हम क्या कहते हैं, अशांत, क्या कहते हैं, अशांत आवर्ती दशमलव प्रसार इसको भी कहते हैं। ठीक है, तो बच्चों आपने देखा कि जो परिमेय संख्याएं होती हैं तो परिमेय संख्याओं के दशमलव प्रसार दो प्रकार के होते हैं। परिमेय संख्याओं के दशमलव प्रसार जो होते हैं दो प्रकार के होते हैं। एक तो शांत दशमलव प्रसार होता है जब भाग देने के बाद शेषफल जीरो होता है। याद करिए, शांत दशमलव प्रसार कब होता है, जब भाग देने पर शेषफल जीरो होता है और भाग देना आगे हम बंद कर देते हैं, मतलब शांत हो जाता है, ऐसे समझो, है ना। तब ऐसे प्रसार को हम क्या कहते हैं, शांत दशमलव प्रसार कहते हैं। और यदि भाग देने के बाद शेषफल कभी जीरो ना हो, बल्कि शेष की वही शेष की बार बार पुनरावृत्ति होती रहे, तो ऐसे दशमलव प्रसार को हम अशांत आवर्ती दशमलव प्रसार कहते हैं। बस जो ये स्थिति है लगभग वही स्थिति बच्चों यहां पर है। यहां पर एक दो तीन चार पांच छह, छह अंक लिखे हैं। छह अंक के बाद फिर देखो वही अंक चालू हो जाएगा, एक दो, ये आपका एक यहां मिलेगा, फिर चार मिलेगा, फिर दो मिलेगा, फिर आठ, फिर पांच, फिर सात, और सात के बाद फिर वही चालू हो जाएगा एक चार, ऐसे करके। एक बात बता दें बच्चों कि यहां पर जो भाग में संख्या लिखी है, भाग में, भाग में क्या लिखा है, यहां पर जो भाग में संख्या लिखी है वो भाग वाली संख्या, कभी ऐसी स्थिति जब मिले तो भाग में जो संख्या लिखी है, जितने अंक लिखे हैं, ये कितना है, सात लिखा ना, सात, तो इसका मतलब दशमलव के बाद एक दो तीन चार पांच छह, छह अंकों के बाद फिर पुनरावृत्ति चालू होगी, मतलब इससे एक कम, सात से एक कम मतलब छह हो गया ना, तो छह अंकों के बाद पुनरावृत्ति फिर चालू हो जाएगी, एक दो तीन चार पांच छह, और छह के बाद फिर यहां से देखो एक चार, यहां से एक चार दो आठ पांच सात, ऐसा फिर मिलेगा, और फिर सात के बाद वही काम एक चार दो आठ सात पांच, ऐसे आपको मिलता हुआ, मतलब यही अंक बार बार दोहराए जाते हैं, हर छह अंकों के बाद इन्हीं अंकों की पुनरावृत्ति बार बार होती है। तो ये भी दशमलव प्रसार कैसा होता है बच्चों, अशांत आवर्ती दशमलव प्रसार होता है।
बात आई समझ में? जिन अंकों की बार बार पुनरावृत्ति हो जाती है उनके ऊपर हम बार का निशान लगा देते हैं, ठीक है, उनके ऊपर क्या करते हैं, बार का निशान लगा देते हैं। तो आपने समझा कि जो परिमेय संख्याएं होती हैं उनके दशमलव प्रसार दो प्रकार के होते हैं। एक तो होता है अशांत आवर्ती, जिसमें क्या होता है, भाग देने पर शेषफल कभी शून्य नहीं होता है, बल्कि बल्कि जब भाग देना हम चालू करते हैं तो शेष की बार बार पुनरावृत्ति होने लगती है। कभी होता है कि भाई दो स्टेप के बाद वही शेष बार बार आने लगता है और कभी शुरू से ही वही शेष बार बार आने लगता है। तो कुल मिला के जो शेष बचता है उसकी पुनरावृत्ति बार बार होने लगती है। इसलिए याद रखिए कि ऐसे प्रसार में जिसमें शेषफल कभी शून्य ना हो बल्कि शेष की बार बार पुनरावृत्ति होती है, तो ऐसे प्रसार को अशांत आवर्ती दशमलव प्रसार कहते हैं। और यदि भाग देने पर शेषफल जीरो होता है तो भाग की प्रक्रिया बंद हो जाती है। तो याद करिए कि कभी भाग देने पर शेषफल जीरो होता है तो ऐसे प्रसार को हम क्या कहते हैं, शांत दशमलव प्रसार कहते हैं। और बिल्कुल ठीक इसी प्रकार से आपका ये भी उदाहरण है कि भाई हमने एक में सात का भाग दिया और भाग देने के बाद भाग देने के बाद कुछ अंकों के बाद, कुछ कितने, देखो यहां पर सात है ना, तो छह अंकों के बाद उन्हीं अंकों की फिर पुनरावृत्ति होगी, फिर यहां छह अंक के बाद फिर उन्हीं अंकों की। तो बच्चों इस तरीके से ये भी दशमलव प्रसार कैसा है, अशांत आवर्ती दशमलव प्रसार है। ठीक है बात। अब देखो यहां पर हम कुछ बातें लिख देते हैं। यहां पर देखो पहला पॉइंट, जब शेषफल जीरो होता है, जब शेषफल जब शेषफल शून्य होता है, शेषफल क्या होता है, शेषफल शून्य होता है। जब शेषफल शून्य हो तो तो ऐसे प्रसार को ऐसे प्रसार को क्या कहते हैं, ऐसे प्रसार को शांत दशमलव प्रसार कहते हैं। जब शेषफल शून्य हो, ठीक है, तो ऐसे प्रसार को शांत दशमलव प्रसार कहते हैं, शांत दशमलव प्रसार कहते हैं, प्रसार कहते हैं। ठीक है, याद करिए जब शेषफल क्या हो, शून्य हो जाए। और दूसरी कंडीशन ये है कि जब शेषफल जीरो ना हो, जब शेषफल जीरो ना हो, जब शेषफल शून्य ना हो, शून्य ना हो, जब शेषफल शून्य ना हो तो तो क्या होता है, तो ऐसे प्रसार को तो ऐसे प्रसार को अशांत, अशांत आवर्ती, अशांत आवर्ती प्रसार का एक दूसरा भी बच्चों नाम है, अशांत आवर्ती प्रसार कहें या अनवसानी आवर्ती प्रसार भी इसको कह सकते हैं, या इसको क्या कह सकते हैं, अनवसानी, अनवसानी आवर्ती प्रसार भी इसको कह सकते हैं, अनवसानी आवर्ती प्रसार, ठीक है, आवर्ती प्रसार कहते हैं। इतनी बात आपको याद रखनी है, ठीक है। इसके देखो और उदाहरण आपको बताएं, जैसे हम ये आपसे कहें कि भाई कोई एक बटे दो आपकी कोई संख्या है, एक बटे दो ये परिमेय संख्या है और इस परिमेय संख्या का दशमलव प्रसार हमें बताना है, तो भाई क्या करेंगे, हम एक में दो से भाग करेंगे, यहां हमें दशमलव लगाना है और इसके बाद यहां पर देखो जीरो बढ़ाना है, दो पंचे दस, यहां पर पांच बार ये कैंसिल हो जाएगा और शेषफल क्या बचेगा, जीरो बचेगा। तो जो एक बटे दो है उसका दशमलव प्रसार कितना आएगा, पांच आएगा। और ये दशमलव प्रसार कैसा होगा, आपको लिखना है शांत होगा, क्योंकि यहां पर देखो क्या है, शेषफल जीरो आया। शेषफल जब जीरो आए तो इसको हम क्या कहते हैं, शांत दशमलव प्रसार कहते हैं। या देखो दूसरा और उदाहरण आप समझो, यहां पर हम लिख लें तीन बटे आठ लिख लें, क्या लिख लें, तीन बटे आठ। तो बताओ भाई तीन बटे आठ को कैसे यहां पर दशमलव प्रसार कैसे बताओगे, यहां से आठ से हमें तीन में भाग करना है, तीन में भाग करना है। तो यहां देखो हम पहले तो दशमलव लगाएंगे, फिर इसके बाद में यहां जीरो बढ़ाएंगे तो तीस हो जाएगा, है ना। आठ तिया चौबीस, आठ तिया चौबीस, बताओ कितना बचेगा, यहाँ छह बचेगा, है ना। तो अब यहाँ पर फिर एक जीरो बढ़ाओगे साठ हो जाएगा। आठ सत्ते छप्पन, यहाँ देखो आठ सत्ते छप्पन, यहाँ से आप देख सकते हो चार बचेगा। अब यहाँ जीरो बढ़ाओ तो चालीस हो जाएगा, आठ पंचे चालीस, ध्यान से समझो। और यहां से देखो चालीस में से चालीस घटेगा तो शेषफल क्या बचेगा, जीरो। जब शेषफल जीरो बचे तो ऐसे प्रसार को क्या कहते हैं, यहां पर ऐसा प्रसार ये आपका शांत दशमलव प्रसार कहलाता है। ऐसा प्रसार क्या कहलाता है, शांत दशमलव प्रसार कहलाता है। बात समझ में आई? याद करिए कि भाग करने के बाद बस शेषफल जीरो आ जाए तो समझो ऐसा प्रसार क्या है, शांत दशमलव प्रसार है। और यदि शेष की पुनरावृत्ति होने लगे, बार बार वही शेष आने लगे, तो फिर ऐसे प्रसार को क्या कहते हैं, ऐसे प्रसार को अशांत आवर्ती कहते हैं या अनवसानी आवर्ती कहते हैं। शेषफल कभी जीरो ना हो, बल्कि बल्कि उसी शेष की बार बार पुनरावृत्ति होती हो अगर, तो ऐसे प्रसार को क्या कहते हैं, अशांत आवर्ती या अनवसानी आवर्ती दशमलव प्रसार उसको कहते हैं। देखो इसका अनवसानी आवर्ती दशमलव प्रसार का भी देखो एक उदाहरण यहां बताएं। यहां पर जैसे हमने अभी आपको एक तो बता दिया, यहां पर देखो ये बताया दस बटे तीन लिखा है, या देखो इसको हम यहां रब कर लेते हैं, दूसरे उदाहरण कुछ देखें जो अनवसानी या अशांत आवर्ती दशमलव प्रसार के उदाहरण हैं, उन उदाहरणों को देखें।
देखो यहां पर हम ऐसे लिख दें, यहां लिख दें पांच बटे में पांच बटे में सात लिख दें, कितना लिखेंगे, पांच बटे सात लिख दें। तो अगर हम पांच में सात का भाग करें तो यहां पर देखो कैसे करना है, यहां से हमें सात से भाग करना है पांच में, ठीक है, कर देते हैं। देखो यहाँ सात है और यहाँ पांच है तो भाग नहीं जाएगा, यहाँ दशमलव पहले लगाना है, एक जीरो बढ़ाना है, सात सत्ते उनचास, यहाँ देखो कितना हो जाएगा उनचास। तो अब यहाँ से घटाओगे तो एक बचेगा, कितना बचेगा एक, जीरो बढ़ाओगे यहाँ दस हो जाएगा। अब सात से भाग करोगे सात एकम सात, यहाँ देखो सात बचे, सात से दस में से इसको घटाओगे तीन बचेगा, ठीक है। अब यहाँ फिर जीरो बढ़ाओगे तो तीस हो जाएगा, सात चौको अट्ठाईस, यहाँ देखो चार बार जाएगा, सात चौको अट्ठाईस, अब यहाँ से क्या बचेगा, दो बच जाएगा। फिर जीरो बढ़ाओगे तो यहाँ बीस हो जाएगा, सात दूनी चौदह, ध्यान से समझो, सात दूनी चौदह, और यहाँ से अब देखो ध्यान से छह बचेगा, कितना बचेगा छह। अब देखो साठ हो जाएगा, फिर भाग करो तो सात अट्ठे छप्पन होता है, सात अट्ठे छप्पन, यहां देखो छप्पन लिख दें, छप्पन लिख दें तो घटाओ भाई कितना बचेगा, अब यहाँ चार बचेगा, साठ में से छप्पन घटाओगे चार बचेगा कि नहीं। अब यहां देखो जीरो फिर बढ़ा दो चालीस हो जाएगा, सात पंचे पैंतीस, अब देखो पांच बार जाएगा, सात पंचे पैंतीस, यहां पांच बार जाएगा तो अब कितना बचा, यहां भी देखो पांच बचेगा, अब जीरो बढ़ाओगे अब पचास हो जाएगा, पचास हो जाएगा। अब बच्चों यहां देखो अब वही प्रक्रिया चालू हो गई, ये ऊपर पांच था ना, ये देखो पांच आ गया, कितना आ गया शेष। अब ये शेष पांच हमेशा इतने अंक बाद देखो एक दो तीन चार पांच छह, छह अंकों के बाद फिर वही आना चालू हो जाएगा, क्योंकि यहां पांच आ गया ना, तो अब आगे सात मिलेगा, सात के बाद एक मिलेगा, फिर इसके बाद चार मिलेगा, फिर इसके बाद दो मिलेगा, फिर इसके बाद आठ मिलेगा और फिर पांच मिलेगा, और फिर वही प्रक्रिया चालू हो जाएगी। तो कुल मिला के हम ऐसा कहना चाहेंगे कि भाई सात का जब पांच में भाग करोगे तो ये जो दशमलव प्रसार होगा वो होगा सात एक चार, सात एक चार, दो आठ और पांच, और फिर वही अंक आना चालू हो जाएंगे, इसलिए इस पर हम बार का निशान लगा देते हैं। क्या करते हैं, सात बटे सॉरी पांच बटे सात का दशमलव प्रसार बच्चों ये होगा, ठीक है। तो ये दशमलव प्रसार कैसा है, ये है अशांत आवर्ती दशमलव प्रसार है। अशांत आवर्ती दशमलव प्रसार कहें या दूसरा नाम हमने बताया अनवसानी आवर्ती दशमलव प्रसार भी इसको कहते हैं। बात आई समझ में? तो यहां पर हमने बताया कि भाई परिमेय संख्याओं के दशमलव प्रसार जो होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, एक तो शांत दशमलव प्रसार होता है और एक अशांत आवर्ती दशमलव प्रसार होता है। इतनी बात बच्चों समझ में आई।
अगर इतनी बात समझ में आई तो आगे बढ़ें, ठीक है, इसको आपने नोट कर लिया। आगे बढ़ें, देखो परिमेय संख्याओं का आपने दशमलव प्रसार समझा कि परिमेय संख्याओं का दशमलव प्रसार या तो शांत होता है या अशांत आवर्ती अथवा उसको अनवसानी आवर्ती दशमलव प्रसार भी कहते हैं। तो परिमेय संख्याओं के दशमलव प्रसार आपने समझे दो प्रकार के होते हैं, शांत हो सकता है या अशांत आवर्ती हो सकता है। ठीक है, इतनी बात बच्चों क्लियर होगी। इसके बाद अपरिमेय संख्याओं का दशमलव प्रसार क्या होता है, अपरिमेय संख्याओं का भी देखो दशमलव प्रसार समझो, क्योंकि यहां पर हमें क्या समझना है, वास्तविक संख्याओं का दशमलव प्रसार देखना है। तो भाई वास्तविक संख्याओं में तो परिमेय संख्या भी आती है, अपरिमेय संख्या भी आती है। अब हम लोग अपरिमेय संख्याओं के दशमलव प्रसार की बात करेंगे। देखिए अपरिमेय संख्याओं के दशमलव प्रसार की बात करेंगे। बच्चों आपको पता है जो अपरिमेय संख्याएं होती हैं वो कौन सी होती हैं? अपरिमेय संख्याएं वो होती हैं जिनके वर्गमूल निकालें और पूर्ण संख्या ना आए, पूर्ण संख्या ना आए तो ऐसे संख्याओं को हम क्या कहते हैं, अपरिमेय संख्या कहते हैं। अपरिमेय संख्या यहां लिख लें, अपरिमेय, अपरिमेय संख्याओं, अपरिमेय संख्याओं के दशमलव प्रसार। तो अपरिमेय संख्याओं का दशमलव प्रसार से बच्चों क्या मतलब है, अपरिमेय संख्याएं जो होती हैं उनके दशमलव प्रसार अशांत अनावर्ती होते हैं। याद रखिए उनके दशमलव प्रसार कैसे होते हैं, अशांत आवर्ती नहीं, अनावर्ती। अनावर्ती का मतलब दशमलव के बाद जो अंक आते हैं उनकी पुनरावृत्ति कहीं होती नहीं है। वहां यहां पर क्या होता था, इसमें अंकों की पुनरावृत्ति कुछ अंकों के बाद फिर वही अंक आना चालू हो जाता था, तो ऐसा इसमें नहीं होता है। इसमें ऐसा नहीं होता है कि दशमलव के बाद जो अंक आए कुछ अंकों के बाद इसमें पुनरावृत्ति नहीं होती है, इसीलिए इसको क्या कहते हैं, अशांत अनावर्ती। आवर्ती का मतलब उन अंकों को दोहराया जा रहा है, दोहराना। आवर्ती का मतलब होता है दोहराना, और अनावर्ती का मतलब अंक वो दोहराए ना जाएं। तो बच्चों अपरिमेय संख्याओं के दशमलव प्रसार कैसे होते हैं, आपको यहां याद रखना है। अपरिमेय संख्याओं, अपरिमेय संख्याओं के, अपरिमेय संख्याओं के दशमलव प्रसार, दशमलव प्रसार कैसे होते हैं, आपको याद रखना है। दशमलव प्रसार अशांत, अशांत अनावर्ती होते हैं, अनावर्ती होते हैं, ठीक है, या अनवसानी भी कह सकते हैं, अनवसानी अनावर्ती होते हैं, अनावर्ती होते हैं, ऐसा आपको याद रखना है। हालांकि ये तो आप जानते हैं बच्चों के अपरिमेय संख्याएं होती क्या हैं। अपरिमेय संख्याओं के उदाहरण आपको पता है कि जैसे अंडर रूट दो है अपरिमेय संख्या है, अंडर रूट तीन है अपरिमेय संख्या है, पाई भी अपरिमेय संख्या है, अपरिमेय संख्याएं वे संख्याएं होती हैं जिनको p बटे q के रूप में ना लिखा जा सके, जबकि q का मान जीरो ना हो और p और q दोनों पूर्णांक होने चाहिए। तो यहां बच्चों ये आपकी संख्या है, ये p बटे q के रूप में तो लिख सकते हैं, लेकिन ये भी तो शर्त है कि जो p और q है दोनों पूर्णांक होने चाहिए। तो बच्चों ये पूर्णांक नहीं है, क्योंकि अंडर रूट दो का मान पूर्णांक नहीं आएगा, एक दशमलव कुछ आता है, पूर्ण संख्या नहीं आता है। तो कुल मिला के हम ऐसा कहेंगे कि अंडर रूट दो संख्या जो है वो कैसी संख्या है, अपरिमेय है। इसी प्रकार अंडर रूट तीन कैसी संख्या है, अपरिमेय संख्या है। इनका जो दशमलव प्रसार होता है वो कैसा होता है, अशांत अनावर्ती होता है। भाई अंडर रूट दो का मान आपको पता है कितना होता है? अंडर रूट दो का मान लगभग लगभग दो चार अंकों तक हमें याद है, जहां तक एक दशमलव चार एक चार और ये दो एक तीन पांच छह दो कुछ और आगे ऐसा चला जाता है। यहां पर बच्चों देखो ध्यान से, तो यहां से कोई ऐसा ऐसा कोई अंक नहीं है जिसकी कुछ अंकों बाद फिर पुनरावृत्ति चालू हो जाए। यहां देखो लिखा है एक, यहां लिखा है चार एक, यहां चार एक नहीं है, देखो चार दो लिखा है, है ना। फिर यहां पर देखो आप कोई भी अंक की पुनरावृत्ति नहीं है, ऐसे कह सकते हो किसी भी अंक की कुछ अंकों के बाद भी देखो आप या यहां से देखो, यहां से देखो या यहां से कहीं से भी आप देख सकते हो कि अंकों की पुनरावृत्ति नहीं है। अभी हमने यहां छोड़ दिया, बहुत अंकों तक और आगे चला जाएगा, कहीं भी किसी भी अंक की पुनरावृत्ति आपको नहीं मिलेगी। तो बच्चों ये अंडर रूट दो का जो दशमलव प्रसार है वो ये है, और ये आपका कैसा है, अशांत अनावर्ती होता है। इसका दशमलव प्रसार कैसा होता है, अशांत अनावर्ती। या हम दूसरा उदाहरण लें जैसे पाई, पाई भी आपकी अपरिमेय संख्या है। वैसे तो गणना के लिए पाई का मान हम मान लेते हैं, पाई बराबर बाईस बटे सात मान लेते हैं, और बाईस बटे सात रियलिटी में होता नहीं है, रियलिटी में इसका मान बाईस बटे सात नहीं होता है। हम इसको गणना को आसान करने के लिए ऐसा लिख लेते हैं कि पाई का मान लगभग बाईस बटे सात होता है, ठीक है, लगभग होता है, लेकिन शुद्ध मान इसका बाईस बटे सात नहीं होता है। इसलिए आपको याद रखना है कि ये आपकी अपरिमेय संख्या है, परिमेय संख्या नहीं है। ये कैसी संख्या है, अपरिमेय संख्या है। तो पाई का भी मान अगर हम बात करें कि पाई का मान शुद्ध बताओ, तो यहां भी इसको हम ऐसे कुछ दो चार अंकों तक लिख सकते हैं, तीन दशमलव एक चार एक पांच नौ दो छह पांच तीन पांच, कुछ ऐसे आगे होते हैं अंक जी, ठीक है। तो यहां भी आप देख सकते हो कि दशमलव के बाद जो अंक लिखे हैं उनकी पुनरावृत्ति किसी भी अंक की नहीं है, ठीक है। तो इसका भी दशमलव प्रसार आपको कैसा लिखना है, अशांत अनावर्ती दशमलव प्रसार इसका होता है, ठीक है बच्चों। इतनी बात क्लियर हो गई। यहां पर बहुत ढेर सारे ऐसे उदाहरण आपको मिलेंगे, जैसे कभी ऐसा भी हो सकता है कि कोई संख्या आपको ऐसी मिले, जैसे मान लेते हैं कि कोई एक्स संख्या है और उसका दशमलव प्रसार ऐसा आ जाए कि भाई ये है आपका जीरो दशमलव एक दो या फिर ऐसे लिख दें, एक जीरो, एक डबल जीरो, एक ट्रिपल जीरो और एक फोर जीरो, इस तरीके से ये है ना। तो इसमें भी आप देख सकते हो यहां पर एक निश्चित क्रम के बाद किसी भी अंक की पुनरावृत्ति नहीं है। यहां पर दशमलव एक जीरो है, फिर यहां दशमलव एक जीरो होना चाहिए तो यहां तो दो जीरो हो गया, फिर यहां पर दो के बाद यहां पर देखो तीन जीरो हो गया, फिर फिर ये चार जीरो हो गया। तो मतलब कुल मिला के ये भी दशमलव प्रसार कैसा कहा जाएगा, इसको हम अशांत अनावर्ती दशमलव प्रसार कहेंगे अगर ऐसा लिखा मिलता है तो। ठीक है, तो कुल मिला के हम ऐसा कहेंगे भाई कि जो अपरिमेय संख्याएं होती हैं उनके दशमलव प्रसार कैसे होते हैं, उनके दशमलव प्रसार अशांत अनावर्ती होते हैं और उनके उदाहरण ये हैं। ठीक है, किसी भी किसी भी संख्या को, किसी भी दशमलव प्रसार वाली संख्या को परिमेय संख्या के रूप में हम कैसे निरूपित करते हैं यह भी आपको सीखना है। जैसे कोई भी आपकी परिमेय संख्या हो, उस परिमेय संख्या का अगर दशमलव प्रसार दिया जाए और उस दशमलव प्रसार की मदद से हम उसको परिमेय संख्या के रूप में कैसे बना सकते हैं, आइए इस पर चर्चा करते हैं। इसको रब कर लेते हैं और किसी भी एक दशमलव प्रसार की कोई परिमेय संख्या लिखी है उसको अगर हमें p बटे क्यू के रूप में बदलना है तो बच्चों हम कैसे बदलते हैं, आपके बुक का एक उदाहरण लेंगे और फिर इसके बाद देखो इसको हम देखेंगे कि भाई कैसे बदल सकते हैं। ध्यान से समझो बच्चों, यहां पर एक उदाहरण ले लेते हैं हम, एक बिल्कुल सीधा साधा छोटा सा उदाहरण लें। इसमें ये लिखा हुआ है कि भाई यहां पर हमें ऐसा दिखाना है कि इसको p बटे क्यू के जीरो दशमलव तीन, जीरो दशमलव तीन, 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 तीन ऐसा लिखा है। ठीक है, और इसमें लिखा है इसको कैसे लिख सकते हो, इसको हम लिख सकते हैं जीरो दशमलव तीन और इस पर बार लगा के। ठीक है, इसको p बटे क्यू के रूप में व्यक्त किया जा सकता है, को p बटे क्यू के रूप में व्यक्त व्यक्त कीजिए। कैसे करोगे बच्चों इसको p बटे क्यू के रूप में इसको कैसे व्यक्त करोगे ये बताओ। जबकि p और q क्या है, पूर्णांक हैं, इस ये भी याद रखना है। जबकि p व q क्या है, पूर्णांक हैं, p व q पूर्णांक हैं तथा q का मान जीरो नहीं है। अब बताओ बच्चों इसको हम p बटे q के रूप में कैसे व्यक्त करेंगे। यहां पर ये संख्या आपकी है, ये संख्या दशमलव प्रसार के रूप में लिखी है और ये संख्या आपकी परिमेय संख्या है। इसको हम p बटे क्यू के, अगर परिमेय है तो उसको p बटे क्यू के रूप में लिखा जा सकता है, तो कैसे लिखेंगे आइए यहां पर देखो समझते हैं।
ये आपके पास संख्या है बच्चों जीरो दशमलव तीन पर बार, इसको हम क्या करेंगे, x के बराबर मानेंगे। ध्यान से समझना है पूरी प्रोसेस, ये सवाल आपके बहुत ज्यादा इसमें हैं बुक में आपके। जैसे इसको हमें जीरो दशमलव तीन पर जो बार है उसको हमें p बटे q के रूप में कैसे बदलना है, आप समझते हैं यहां पर उसको हम क्या मान लें, x मान लें, ठीक है, इसको हमने x मान लिया। इसके बाद देखो ये भी हमें पता है कि भाई अगर ये ऐसा लिखा है तो इसका मतलब है तीन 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 ऐसे ऐसे ही तो मतलब है इसकी, ठीक है कि नहीं, बिल्कुल ठीक है। अब एक काम करते हैं कि यहां पर इस पर एक नंबर डाल लेते हैं समीकरण का एक, और यहां इसके दोनों पक्षों में हम 10 10 से मल्टीप्लाई कर दें। दोनों पक्षों में क्या करें, दोनों पक्षों में, दोनों पक्षों में 10 से हम गुणा कर दें, 10 से गुणा कर दें, दोनों पक्षों में 10 से गुणा करने पर, ठीक है, कर देते हैं 10 से गुणा। अगर यहां 10 से गुणा करेंगे तो ये दस एक्स हो जाएगा, यहां जब 10 से गुणा करेंगे तो ये दशमलव उठ के आगे आ जाएगा, मतलब तीन दशमलव हो जाएगा, तीन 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 ऐसे आपका ये हो जाएगा। बोलो हो जाएगा कि नहीं, बिल्कुल हो जाएगा। तो इस तरीके से बच्चों इस पर हम नंबर दूसरा डाल लें, क्या करें, इस पर दूसरा नंबर डाल लें। अब हमें क्या करना है, इस समीकरण दूसरे में से समीकरण पहले को घटाना है। समीकरण दो से समीकरण दो से समीकरण एक को आप घटा दें। समीकरण एक को घटाने पर ध्यान से समझना है, यहां घटा दें भाई, यहां दस एक्स है, इसमें से इसको जब एक एक्स को घटाओगे तो निश्चित रूप से नौ एक्स मिलेगा बच्चों, मिलेगा कि नहीं, बिल्कुल साधारण सी बात है। और यदि इसमें से इसको घटाओगे, यहां देखो हम घटा के दिखा दें भाई तीन दशमलव तीन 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 ऐसा तो लिखा है, इसमें से हमें घटाना क्या है, दशमलव तीन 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 ऐसे घटाना है, ठीक है कि नहीं। अब घटाओगे बच्चों ये तो आपका सब कुछ जीरो हो जाएगा, यहां केवल केवल बचेगा तीन, यहां क्या बचेगा तीन। तो अगर हम इसमें से इसको घटाएंगे तो यहां निश्चित रूप से तीन बचेगा, इतनी बात ठीक है। यदि तीन बचेगा तो बताओ x बराबर कितना हो जाएगा, आपको लिखना है तीन बटे नौ, या ये कहें कि तीन बटे नौ का मतलब यहां देखो तीन एकम तीन और तीन त्रिका नौ, तो यहां से x का मान जो निकला वो क्या है, एक बटे तीन निकला, जो कि p बटे q के रूप में है। ध्यान से समझो, यहां ये p है और ये आपका q है। ये आपकी कोई परिमेय संख्या हो गई जो हमसे पूछी गई थी कि भाई इसको हमें p बटे q के रूप में बदलना है, तो हमने इस परिमेय संख्या को देखो p बटे q के रूप में इसको व्यक्त किया जा सकता है, ठीक है। इसको एक बटे तीन जो रूप है वो p बटे q का रूप है, आप यहां ऐसा लिख सकते हो, जो p बटे q के रूप में है, ऐसा आप लिख सकते हो, ठीक है। ये हमसे पूछा गया था कि इस संख्या को p बटे q के रूप में व्यक्त किया जा सकता है, तो आपको इस तरीके से आंसर देना है कि ये आपकी संख्या p बटे q के रूप में एक बटे तीन लिखी जा सकती है, ठीक है बच्चों।
इसी टाइप में हालांकि और यहां पर कुछ एग्जाम्पल दिए गए थे। ये आपकी बुक का उदाहरण नंबर सातवां है, एग्जाम्पल नंबर है आपका ये सातवां, ठीक है। और इसी प्रकार से एक आठवां उदाहरण दिया गया है, आठवां भी उदाहरण दिया गया है, उसको भी बिल्कुल लगभग ऐसा ही करना है। देखो करके दिखा देते हैं, एग्जाम्पल नंबर आठ को भी हम करके दिखाएंगे। यहां ध्यान से समझो, देखिए उदाहरण नंबर है आपका ये आठ। एकदम बच्चों यहां पूरा पूरा ध्यान यहां बोर्ड पर रखना है, इधर उधर नहीं जाना है, बिल्कुल एकदम। देखो लिखा है दिखाइए कि एक दशमलव, ऐसा लिखा है, दिखाइए दिखाइए कि एक दशमलव दो सात दो सात दो सात और डॉट डॉट ये है हमारे पास, ठीक है। इसको P बटे की रूप के P बटे Q के रूप में व्यक्त किया जा सकता है, जहां P और Q पूर्णांक हैं, Q का मान जीरो नहीं है। इसको भी बिल्कुल वही काम करना है कि भाई इसको P बटे Q के रूप में दिखाना है। यहां पर यह लिखा है इसको P बटे Q के रूप में व्यक्त कीजिए, में व्यक्त कीजिए। ऐसा प्रश्न कहता है कि इसको P बटे Q के रूप में व्यक्त कीजिए, जहां P और Q क्या है यहां आप समझ सकते हो, जहां P व Q पूर्णांक हैं, P और Q क्या है, पूर्णांक हैं, तथा Q का मान कभी भी जीरो नहीं होता है। अगर Q का मान जीरो हो जाएगा तो भाग देने पर क्या हो जाएगा, अनंत हो जाएगा, मतलब अपरिभाषित संख्या हो जाएगी। तो इस तरीके से देखो ये आपकी कोई परिमेय संख्या है। हमने अभी अभी थोड़ी देर पहले बताया कि जिस संख्या को हमें P बटे Q के रूप में बदलना है उसको x मान लेते हैं। तो यहां हम लिख लेते हैं एक दशमलव दो सात दो सात दो सात, या देखो इसको ऐसे भी लिखा जा सकता है कि एक दशमलव दो सात और दो सात पर बार लगा दें। ध्यान से समझो, एक दशमलव दो सात यहां दो सात पर क्या कर दे, बार का निशान लगा दे, क्योंकि दो सात दो सात दो सात इन्हीं दोनों अंकों की तो बार बार पुनरावृत्ति हो रही है, तो दोनों पर आपको बार का निशान लगाना है, ठीक है। अच्छा ये आपके पास एक इक्वेशन हो गया, इसको हमने मान लिया ये x बराबर है, तो x बराबर एक दशमलव दो सात दो सात दो सात और डॉट डॉट करते हुए इस पर हम एक नंबर डाल, ठीक है, इतनी बात। अब आगे क्या करना है, उसमें देखो ध्यान दें, उसमें क्या था, उसमें एक अंक की पुनरावृत्ति हो रही थी, इसमें क्या है, यहां पर देखो दो सात दो सात दो अंकों की पुनरावृत्ति हो रही है, इसलिए आपको इसमें सौ का गुणा करना है। कितने का गुणा करना है, सौ का गुणा करना है। तो दोनों पक्षों में आपको सौ का गुणा करना है। यहां लिख दें दोनों पक्षों में, दोनों पक्षों में 100 का गुणा करने पर, याद करो अगर एक अंक की पुनरावृत्ति हो रही है तो 10 का गुणा करना है, और दो अंकों की पुनरावृत्ति हो रही है, यहां पर देखो दो सात दो सात दो सात, दो अंक हो गए ना, दो की पुनरावृत्ति हो रही तो हमें फिर 100 का गुणा करना पड़ेगा। तीन अंकों की पुनरावृत्ति हो रही तो 1000 का गुणा करना पड़ेगा। तो यहां से हम 100 का गुणा करेंगे तो यहां देखो सौ एक्स हो जाएगा। यहां पर जब 100 का गुणा करेंगे तो ये दशमलव उठ के आपका यहां आ जाएगा, तो एक सौ सत्ताईस दशमलव दो सात दो सात दो सात ये हमारा ये हो जाएगा। ठीक है, इतनी बात बच्चों आई बात समझ में, एकदम क्लियर, कोई दिक्कत नहीं। अब ऐसा मत समझना कि दो सात दो सात दो बार है, ये दो सात दो सात तो चलता ही चला जा रहा है, कोई समस्या नहीं है। ठीक है कि नहीं? अच्छा भाई, अब यहां से हम वही काम जो उसमें किया था वही इसमें करना है। क्या करना है, दूसरे वाले समीकरण से पहले वाले समीकरण को घटाना है। तो यहां लिख देते हैं समीकरण दो से समीकरण एक को घटा दें। समीकरण एक को घटाने पर यहां देखो हमें क्या करना है, दूसरे समीकरण से पहले समीकरण को घटाना है। इसमें से इसको अगर घटाओगे बच्चों निश्चित रूप से सौ एक्स में से एक एक्स कम हो जाएगा, कितना बचेगा, निन्यानवे एक्स बचेगा, पक्की बात है। अब देखो इसमें से भी इसको घटाओ, यहां देखो ऐसे समझ में ना आए तो आप अलग घटा लिया करो। ये है आपका एक सौ सत्ताईस दशमलव दो सात दो सात दो सात और इस तरीके से इसमें से हमें घटाना है एक दशमलव दो सात दो सात दो सात और डॉट डॉट। यहां देखो घटाओगे तो ये आपके सब जीरो हो जाएंगे और यहां देखो ये छह बचेगा, सात में से एक घटाओगे छह और दो और एक, एक सौ छब्बीस बचेगा। बात आई समझ में? बात आई समझ में? ध्यान से, इसमें से हमें इसको घटाना है तो ये तो दशमलव वाले अंक तो पूरे पूरे घट जाएंगे। ये एक सौ सत्ताईस है, इसमें से एक घटेगा तो कितना बचेगा, एक सौ छब्बीस बचेगा। ठीक है बच्चों, इसके बाद अब हमें बिल्कुल वही कि भाई x का मान ज्ञात करना है तो x बराबर एक सौ छब्बीस बटे में निन्यानवे हो जाएगा। ठीक है, ये देखो p बटे q के रूप में बदल गया। यदि इसको किसी संख्या से कोई डिवाइड होता है तो कर सकते हो, अदरवाइज आपको यही आंसर लिखना है। यहां देखो ये तीन से डिवाइड हो जाएगा, तीन चौका बारह, तीन दूनी छह, तीन से इसको भी डिवाइड कर सकते हो, तीन त्रिका नौ, तीन त्रिका नौ। फिर से, फिर से ये तीन से डिवाइड होगा। अभी तीन से और डिवाइड कर लो तो तीन एकम तीन और तीन चौको बारह, और यहां देखो तीन से एकम तीन, तीन एकम तीन, मतलब चौदह बटे ग्यारह ये इसका आंसर आएगा, चौदह बटे ग्यारह। मतलब ये संख्या अब कैसी हो गई बच्चों, जो p बटे q के रूप में है, जो p बटे q के रूप में है। बोलो है या नहीं? हाँ है, बिल्कुल है। तो बच्चों ये आपकी जो दी गई संख्या थी उसको हमने p बटे q के रूप में लिखा, कितना, चौदह बटे ग्यारह। किसी को कोई डाउट बच्चों? इतना ठीक है तो आगे बढ़ जाएं। ये इसको पहले नोट कर लें। देखो उदाहरण है आपकी बुक का आठवां, ठीक है, इसको नोट करें। तो बच्चों अब आते हैं एक्सरसाइज 1.3 के क्वेश्चनों पर। इसको रब करके एक्सरसाइज 1.3 के हम लोग क्वेश्चन कंप्लीट करेंगे। देखिए ध्यान से समझो, एक्सरसाइज 1.3 के जो पहला क्वेश्चन है वो देखो क्या दिया गया है बच्चों, 1.3 एक्सरसाइज का पहला क्वेश्चन। इसमें लिखा है कि निम्नलिखित भिन्नों को दशमलव रूप में बदलिए। क्या करना है, जो दी गई भिन्न है उसको हमें दशमलव रूप में बदलना है। जैसा कि अभी बताया कि दशमलव रूप में बदलने का मतलब हमें हर से भाग देना है, अंश में जो भागफल आता है बस वही दशमलव प्रसार होता है, ठीक है। और यहां पर ऐसा भी लिखा है कि प्रत्येक का दशमलव प्रसार किस प्रकार का है, हमें यह भी बताना है कि दशमलव प्रसार शांत है अथवा अशांत आवर्ती है। यहां पर दशमलव प्रसार चूंकि दो प्रकार का होता है, या तो शांत होता है या अशांत आवर्ती होता है। शांत तब होता है जब शेषफल जीरो आता है, और शांत अशांत आवर्ती तब होता है जब शेषफल जीरो ना आए बल्कि शेषफल की पुनरावृत्ति होने लगती है। इस प्रकार से आपको समझना है, याद रखना है, ठीक है। एक्सरसाइज का पहला क्वेश्चन देखते हैं और इसमें पहला भाग इसका है। देखो ध्यान दें, इसमें लिखा है छत्तीस बटे में सौ। अब यहां पर देखो इसका दशमलव प्रसार बताओ, छत्तीस बटे सौ का दशमलव प्रसार आपसे पहले पूछा गया है। दशमलव प्रसार बच्चों यहां हमने जैसा कि बताया कि हमें पहले भाग देना होता है, भाग देने पर जो भागफल आता है वही दशमलव प्रसार होता है। तो यहां अगर हम 36 में 100 से भाग करेंगे तो इस प्रकार देखो इसको ऐसे लिख सकते हैं जीरो दशमलव तीन छह। याद करो कि जब कभी शून्य वाली शून्य वाले जो नीचे शून्य लिखे उनसे भाग कर रहा है, मतलब 10 से भाग करें, 100 से भाग करें, 1000 से भाग करें, तो उसके लिए नियम ये होता है कि जितने यहां जीरो हैं उतने ही दशमलव पीछे अंक खिसकाने। तो यहां पर देखो दशमलव एक दो, यहां दशमलव आपको लगाना है। समझो हमने दस सौ से भाग कर लिया, क्या हो गया, सौ से हमने भाग कर लिया। अब ये सौ से भाग करने के बाद देखो ध्यान दें, यहां पर जो भागफल आया वो है जीरो दशमलव तीन छह और ये आपका दशमलव प्रसार हो गया। और ये दशमलव प्रसार कैसा होगा बच्चों, आपको लिखना है शांत दशमलव होगा। कैसा होगा, शांत दशमलव होगा। क्योंकि यहां पर भाग देने की अब प्रक्रिया आगे बंद हो गई, शेषफल इसका जीरो आएगा। तो इस प्रकार से इसका दशमलव प्रसार कैसा होगा, शांत होगा। यहां देखो इसके दूसरे प्रश्न की बात करते हैं। दूसरे प्रश्न की अगर बात करें तो यहां पर लिखा है एक बटे ग्यारह। क्या लिखा है, एक बटे ग्यारह। अब भाई एक में तो हमें ग्यारह का भाग देना ही देना पड़ेगा, इसमें तो कोई समस्या है नहीं। यहां देखो कैसे भाग करोगे, यहां लिख लेते हैं।
हमें, हमें क्या करना है, एक में भाग देना है ग्यारह से, ठीक है। और यहां देख सकते हो, यहां तो देखो एक है आपका, तो निश्चित रूप से भाग जाएगा नहीं। पहले आपको जीरो लिखना है, फिर दशमलव लगाना है, आगे जीरो बढ़ाओ दस हो जाएगा। अब देखो दस में भी भाग नहीं जाएगा, तो अब क्या करना है, एक जीरो और एक जीरो यहां, ये अब सौ हो गया, तो ग्यारह निम्मा निन्यानवे देखो नौ बार जाएगा, और यहां निन्यानवे लिखोगे तो घटाने पर यहां क्या मिलेगा, एक मिल जाएगा। अब, अब ध्यान से समझो, अब जब एक यहां मिल गया तो वही प्रक्रिया फिर दोहरानी है। देखो क्या करेंगे, यहां जीरो बढ़ाओ, भाग नहीं जाएगा, भाग यहां जीरो बढ़ा दो, फिर आगे तो ग्यारह निम्मा निन्यानवे, ठीक है, ग्यारह निम्मा निन्यानवे, फिर देखो शेषफल एक बचा। ध्यान से समझो, हमेशा जैसे यहां शेषफल एक बचा था, अब यहां भी शेषफल एक बचा, इसी प्रकार बार बार उसी शेष की पुनरावृत्ति हो रही है, उसी शेषफल की बार बार पुनरावृत्ति हो रही है। इसलिए जो इसका दशमलव प्रसार है बच्चों, उसको हम लिख सकते हैं जीरो दशमलव जीरो नौ जीरो नौ जीरो नौ, इस प्रकार से आगे बढ़ता हुआ ये जाएगा, या इसको ऐसे लिख दें जीरो नौ पर बार का निशान लगा दें। और ये दशमलव प्रसार कैसा होगा, याद करो अभी बताया, इसको क्या कहते हैं, अशांत आवर्ती दशमलव प्रसार कहते हैं, अशांत, अशांत आवर्ती। ठीक है बच्चों, इतनी बात ठीक है। इस दशमलव प्रसार को क्या कहते हैं, अशांत आवर्ती दशमलव प्रसार कहते हैं। इतनी बात ठीक है। आगे देखो, इसके बाद अगला नंबर तीन देखो, तीसरे नंबर पर देखो क्या लिखा हुआ है, यहां लिखा है चार सही एक बटे आठ, चार सही, चार सही एक बटे आठ। क्या इसको ऐसा देखो, आठ चौको बत्तीस और एक तैंतीस, इसको हम लिख सकते हैं तैंतीस बटे आठ। अब देखो यहां से हमें वही प्रक्रिया यहां पर देखो करके देख लेनी है। तैंतीस में आठ से भाग करोगे, आठ का यहां भाग जाएगा चार बार, आठ चौको बत्तीस, और यहां पर शेष में क्या बचेगा, एक। अब यहां देखो दशमलव लगाओगे और ये जीरो बढ़ाओगे, अब भाग करोगे आठ का एक बार भाग जाएगा, आठ एकम आठ, क्या बचेगा यहां दो, क्या बचेगा दो। अब यहां फिर जीरो बढ़ाओगे बीस हो जाएगा, तो यहां देखो आठ दूनी सोलह, और अब आपको यहां से क्या मिलेगा, चार मिलेगा। ठीक है, फिर जीरो बढ़ाओगे चालीस हो जाएगा, तो आठ पंचे चालीस, और ये आपका देखो चालीस में से जब चालीस घटेगा तो शेषफल क्या हो जाएगा, जीरो। जब शेषफल जीरो हो जाए समझो भाग देना बंद, और ये हमारा जो भागफल है ये हमारा दशमलव प्रसार चार दशमलव एक दो पांच यहां पर मिल रहा है। और ये दशमलव प्रसार बच्चों कैसा होगा, आपको लिखना है शांत। क्यों शांत लिखना है, क्योंकि यहां पर शेष जीरो आया है। शेषफल जीरो आ जाए तो समझो दशमलव प्रसार शांत होता है, इतना आपको याद रखना है। शेषफल जीरो ना आए बल्कि शेष की पुनरावृत्ति होने लगे तो दशमलव प्रसार आपका कैसा होता है, अशांत आवर्ती होता है। सारे प्रश्न एक जैसे हैं। ठीक है बच्चों, तो इनको मेरे ख्याल से बकाया प्रश्नों को आप बहुत अच्छे से कर सकते हो। यहां देखो चौथा और कर देते हैं, यहां दिया गया है तीन बटे तेरह, क्या है ये? तीन बटे तेरह। तो बिल्कुल वही काम करना है, हमें तेरह से तीन में भाग देना है, तेरह से भाग देना है तीन में। यहां देखो ये छोटा अंक है तो यहां पर जीरो दशमलव और एक जीरो बढ़ाओगे तीस हो जाएगा। तेरह दूनी छब्बीस, यहां देखो ध्यान दें छब्बीस क्या क्या बचेगा, चार बचेगा। अब यहां जीरो बढ़ाओगे चालीस हो जाएगा। तेरह तिया उनतालीस, यहां देखो उनतालीस लिखोगे तो अब क्या बचेगा, एक बचेगा। फिर देखो जीरो बढ़ा दो, यहां क्या कर दें, जीरो बढ़ाओ दस हो जाएगा। तो तेरह का भाग फिर देखो जाएगा नहीं भाई, जीरो बढ़ा दो, फिर एक जीरो, तेरह सत्ते इक्यानवे, क्या लिखोगे यहाँ, तेरह सत्ते इक्यानवे। अब यहाँ क्या बचेगा बच्चों, यहाँ क्या बचेगा, देख सकते हो यहाँ पर दस में से एक घटाओगे नौ बचेगा, नौ बचेगा, ठीक है। अब फिर वही बात देखो जीरो, तेरह का भाग करो कितने बार जाएगा, तेरह का भाग करो इसमें कितने बार जाएगा, ध्यान से पहले इसको रब कर लेते हैं। अगर यहां तेरह का भाग आप करेंगे, तेरह सत्ते इक्यानवे ज्यादा हो जाएगा तो तेरह छंग अठहत्तर, तेरह छंग अठहत्तर, छह बार जाएगा, है ना, तेरह छंग अठहत्तर यहां लिख दें और घटाने पर हमें देखो बारह मिलेगा। अब फिर एक जीरो बढ़ाओगे तो एक सौ बीस हो जाएगा, तेरह अट्ठे एक सौ चार, तेरह निम्मा एक सौ सत्रह, देखो तेरह निम्मा एक सौ सत्रह यहां लिखना है, घटाओगे तो तीन बचेगा, यहां लिख देते हैं, देखो घटाने पे क्या बचेगा, तीन बचेगा। अब जीरो बढ़ाओगे तीस हो जाएगा, तेरह दूनी छब्बीस, ध्यान से समझो। अब बच्चों वही बात चालू, ध्यान से समझो, क्या वो आपके अंक जो हमने बताया ना, यहां तीन, देखो ये तीन है, तीन के बाद यहां पर तीस हो गया था, फिर तीस, मतलब अब इन्हीं अंकों की पुनरावृत्ति चालू हो गई, क्योंकि शेष तीन बच गया। शेष देखो पहले क्या था, तीन में हमने तेरह से भाग किया था, यहां भी हम तीन में तेरह से भाग कर रहे हैं, तो अब इन्हीं अंकों की पुनरावृत्ति फिर चालू हो जाएगी। तो यहां पर आप देख सकते हो कि इसका जो दशमलव प्रसार होगा वो कितना होगा, जीरो दशमलव दो तीन जीरो सात छह नौ, और यहां पर अब फिर वही आएगा दो तीन जीरो सात छह नौ, फिर वही आएगा। तो हमें क्या करना होता है, इन अंकों को लिखना नहीं होता है, बल्कि इसके ऊपर बार का निशान लगा के इस प्रकार लिख देते हैं। तो इसका भी आपको क्या करना है, दशमलव प्रसार कैसा लिखना है, अशांत अनाव अशांत आवर्ती लिखना है। क्या लिखना है, अशांत आवर्ती लिखना है, ठीक है। याद रखो बच्चों, कभी कभी अशांत आवर्ती को अनबसानी, अनबसानी भी लिखा मिल सकता है, नहीं तो आप परेशान हो जाओ भाई ये क्या हो गया। अनबसानी आवर्ती भी इसको कहते हैं, इसको ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। इसको अशांत आवर्ती कहें या अनबसानी आवर्ती कह सकते हैं। तो बच्चों इस प्रकार से इसके दो प्रश्न और हैं जिनको आप स्वयं कर सकते हो, किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं, ठीक है, नोट करें इनको। इसके बाद बच्चों हम लोग पहुंचते हैं क्वेश्चन नंबर दूसरे पर, और क्वेश्चन नंबर दूसरा में कहता है कि आप जानते हो कि एक बटे सात का मान यहां दिया है जीरो पॉइंट एक चार दो आठ पांच सात, उस पर बार है। वास्तव में लंबा भाग दिए बिना क्या आप बता सकते हैं कि दो बटे सात का मान कितना होता है, तीन बटे सात का मान, चार बटे सात का मान, पांच बटे सात और छह बटे सात के दशमलव प्रसार क्या होंगे, यदि ऐसा है तो कैसे, आप ये बताओ। बच्चों बड़े आराम से कह सकते हो। देखो इसको रब कर लेते हैं। देखिए दूसरा प्रश्न तो बहुत आसान प्रश्न है, बहुत आसान। दूसरे प्रश्न में क्या कहता है, देखो ये हमें दिया गया है। दूसरे प्रश्न में हमें ये दिया गया है कि भाई एक बटे जो सात है उसका मान हमें यहां पर दिया गया है। देखो क्या दिया गया है, एक बटे सात का मान यहां दिया गया है जीरो दशमलव एक चार दो, एक चार दो और आठ पांच सात, आठ पांच सात और इस पर बार है, इस तरीके से ये दिया गया है। ठीक है, आपसे पूछा गया है कि आप बताओ दो बटे सात का मान कितना होगा, तो बहुत अच्छे से ऐसा लिख सकते हैं दो गुणे एक बटे सात, इसको क्या ऐसा लिख सकते हैं। दो बटे सात का मतलब क्या है, दो बटे सात का मतलब है दो गुणे एक बटे सात, बिल्कुल सही है बात। तो इस प्रकार से देखो दो अपना ज्यों का त्यों और एक बटे सात का मान यही आप यूज कर लें, प्रश्न में चूंकि दिया गया है, भाग देके नहीं देखना है कि भाई हम दो में सात से भाग करें, प्रश्न में रोक दिया गया है, मना कर दिया गया है, भाग की लंबी प्रक्रिया नहीं करनी है, बल्कि एक बटे सात का मान ये यूज करके हमें बताना है कि दो बटे सात का मान कितना होगा। तो भाई यहां पर दो ज्यों का त्यों, एक बटे सात का मान यही लिख दें जीरो दशमलव एक चार दो आठ पांच सात और इस पर बार का निशान है। अब हमें दो से इसका गुणा करना है, भाई दो से गुणा करो, दो सत्ते चौदह हासिल में एक, दो पंचे दस और एक ग्यारह हासिल में एक, दो अट्ठे सोलह एक सत्रह हासिल में एक, दो दूनी चार और एक पांच और दो चौको आठ और दो एकम दो, यहां पर देख सकते हो, और इस पर आप बार का निशान लगा दें। ठीक है, तो इस तरीके से इसका देखो हमने दो, दो बटे सात का मान इसकी मदद से ज्ञात कर लिया। ठीक है, कोई डाउट। इसी प्रकार बिल्कुल तीन बटे सात का भी मान हम ज्ञात कर सकते हैं, इसी प्रकार चार बटे सात का कर सकते हैं, इसी प्रकार पांच बटे सात का और इसी प्रकार छह बटे सात का भी मान हम ज्ञात कर सकते हैं। देखो तीन बटे सात को हम लिख सकते हैं तीन गुणे एक बटे सात। अब तीन अपना ठीक लिखा हुआ है, जबकि एक बटे सात का मान हमें प्रश्न में दिया गया है, कितना है जीरो दशमलव एक चार दो आठ पांच सात और इस पर बार का निशान। अब तीन से इसमें गुणा करना है, सिंपल बात है बिल्कुल। तीन का गुणा करो, तीन सत्ते इक्कीस हासिल में दो, तीन पंचे पंद्रह दो सत्रह हासिल में एक, तीन अट्ठे चौबीस और एक पच्चीस हासिल में दो, और तीन दूनी छह और दो आठ हासिल कुछ नहीं है तो तीन चौको बारह है हासिल में एक और तीन एकम तीन और एक चार, ये देखो हो गया ये। ठीक है, गुणा आप कर सकते हो बड़े आराम से तीन बटे सात। अब इसी प्रकार जैसे चार बटे सात का मान आपसे पूछता है तो आपको क्या करना है, चार बटे सात को लिखना है चार गुणे एक बटे सात। अब चार का मान तो हमें पता है और एक बटे सात का मान प्रश्न में दिया गया है, क्या है एक चार दो आठ पांच सात और इस पर बार का निशान लगा दो।
चार का गुणा करोगे उत्तर आ जाएगा। इसी प्रकार पांच बटे सात का मान हम निकाल सकते हैं, इसी प्रकार छह बटे सात का मान निकाल सकते हैं, ठीक है कि नहीं। इन इनको आप खुद कर सकते हो। छह बटे सात को लिखोगे छह गुणे एक बटे सात, ठीक है, इनको आप खुद कर लें। एक बटे सात का मान यहां रखोगे, गुणा करोगे, आंसर आ जाएगा, और यहां भी एक बटे सात का मान आप रखोगे, छह से गुणा करोगे तो आंसर आ जाएगा, ठीक है बच्चों, कोई डाउट तो नहीं। तो इस तरीके से बच्चों ये दो प्रश्न आपके कंप्लीट होते हैं। मेरे ख्याल से किसी प्रकार की कोई समस्या बच्चों नहीं है। शेष प्रश्नों को हम अगली वाली वीडियो में कंप्लीट करेंगे, शेष प्रश्नों को अगले वाले वीडियो में कंप्लीट करते हैं। आज फिलहाल इतना ही रखते हैं, ठीक है। ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं, और वीडियो अच्छा लगा है बच्चों तो लाइक जरूर कर दिया करो, ठीक है। चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी SUBSCRIBE कर लें और बेल आइकन दबा लें, जिससे आने वाले इस प्रकार के हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके, ठीक है। वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर किया करो, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में। पढ़ते रहें, खुश रहें, मस्त रहें, बाय।